अगर आपके पास भी पेट बर्ड है और आप ये जानना चाहते हैं कि वो तोता है या फिर तोती, तो मैं आपको कुछ सिंपल सी ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप आसानी से पता कर लेंगे कि जो आपका Parrot है कि वो गर्ल है या फिर बॉय, मेल है या फिर फीमेल। इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी बेबी Parrot को देखकर आसानी से बता देंगे कि वो मेल है या फिर फीमेल। तो सबसे पहले हमारा चैनल को Subscribe कर लीजिए और bell icon पर क्लिक कर लीजिए और हमारे वीडियो को Like भी कर दीजिए और एनी क्वेरीज हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा और वीडियो पसंद आया तो उसको Like भी कर दीजिएगा और हमारी नई वीडियो की अपडेट्स पाने के लिए bell icon पर भी क्लिक कर दीजिएगा। तो कैसे पता करें कि आपका जो Parrot है वो मेल है या फिर फीमेल? वैसे तो जब आपका Parrot थ्री इयर्स का या फिर तीन साल का हो जाएगा तब आप इजीली बॉय होगा तो उसकी रिंग पूरी आ जाएगी, तो रेड एंड ब्लैक कलर की, और अगर वो गर्ल होगा तो सिर्फ उसके शेडो ब्लैक रिंग आएगी जिसमें हल्के रंग के ब्लैक फैदर्स आपको नज़र आएंगे, रेड रिंग नहीं आएगी। और जो Female Parrot है उसके सिर्फ ब्लैक शेडो रिंग आएगी उसके नेक पर। लेकिन अगर आपका Parrot बेबी है और आपको पता करना है कि वो बॉय है या फिर गर्ल, तो आप कुछ चीज़ें नोटिस करके पता कर सकते हैं कि आपका Parrot मेल है या फिर फीमेल। तो जो फर्स्ट स्टेप है कि वो है पहला Male Parrot का जो पहला स्टेप है वो है कि जो Male Parrot का जो हेड है, मीन्स तोते का जो सिर होता है वो Female Parrot से थोड़ा सा बड़ा होता है और इसकी इनकी जो हेड की शेप होती है वो भी थोड़ी अलग होती है। Male Parrots का सिर चौड़ा होता है, मीन्स स्क्वायर टाइप का आपको नज़र आएगा, और जो Female Parrots का जो सिर होता है वो बिल्कुल गोल होता है। मीन्स अगर आपका बर्ड फीमेल है तो उसका सिर गोल होगा। दूसरा जो डिफरेंस है वो ये है कि जो Male Parrot होता है उसकी आंखों का जो कलर है वो Female Parrot के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा डार्क होता है। तो आप अपने Parrot की आंख देखकर पता कर सकते हैं कि वो मेल है या फिर फीमेल। तीसरा जो Male Parrot, तीसरा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, जो Male Parrot होते हैं उनकी जो फैदर्स और Female Parrots हैं जो उनके फैदर्स देखकर भी आप पता कर सकते हैं कि वो मेल है या फिर फीमेल। जो तोता होता है तो उसके फैदर्स होते हैं वो डार्क ग्रीन कलर के होते हैं। हाँ फ्रेंड्स, डार्क ग्रीन कलर के। और अगर तोती है तो उसके जो फैदर्स होते हैं वो लाइट ग्रीन कलर के आपको नज़र आएंगे। तो अगर आपके Parrot के फैदर डार्क ग्रीन कलर के हैं तो वो बॉय है और हल्के ग्रीन कलर के हैं तो वो गर्ल है। और जो फोर्थ डिफरेंस मैं आपको बताऊंगा, इनकी जो बीक होती है, जो मीन्स जो उनकी चोंच है, उनमें भी थोड़ा डिफरेंस आपको नज़र आता है। Male Parrot की जो चोंच होती है, जो बीक होती है, वो नीचे से थोड़ी सी काली नज़र आएगी और ऊपर से डार्क रेड होती है। और जो Female Parrot की जो चोंच होती है, जो बीक होती है, वो नीचे से येलो और ऑरेंज से कलर की आपको नज़र आएगी, ठीक है। और जो ऊपर से रेड होगी, मीन्स Male Parrot की बीक है वो Female Parrot की बीक से थोड़ी ज़्यादा रेड होती है। तो आप अपने Parrot की बीक का कलर देखकर भी पता कर सकते हैं कि वो डार्क है या लाइट। ठीक है फ्रेंड्स, और अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो है लास्ट डिफरेंस। ये है कि अगर आपका Parrot Male है तो जब वो एट मंथ्स का हो जाएगा तब से उसकी गर्दन पर ब्लैक फेदर्स आना शुरू हो जाएंगे और जब, जब वो डेढ़ साल का means one and half year जब वो कंप्लीट कर लेगा और तब से उसकी गर्दन पर रेड फेदर्स आपको नज़र आने लग जाएंगे। पर कुछ पैरट्स ऐसे भी होते हैं जिनकी ब्लैक फेदर और रेड फेदर्स थोड़ी लेट आते हैं, पर कैसा भी Parrot हो उसकी फुल रिंग तीन साल के अंदर आ जाती है। Female Parrots के एक साल के होने पर कुछ लाइट ब्लैक फेदर्स आपको नज़र आने लग जाएंगे और जब वो तीन साल की हो जाती है Female Parrot आपकी, तब तक उनकी पूरी ब्लैक शेडो रिंग आ ही जाती है और वो पीछे से लाइट ग्रीन होती है। अगर आपका Parrot Male है तो जब वो एक साल का हो जाएगा तब से उसकी गर्दन पर, उसकी नेक पर जो फेदर्स है वो आना स्टार्ट हो जाएंगे और जब वो तीन साल का हो जाएगा तब तक पूरे जो फेदर्स हैं वो आ जाएंगे। और अगर ऐसा नहीं है तो आपका Parrot Female है। वैसे Male और Female Parrot दोनों ही बोल सकते हैं और दोनों ही बहुत ज़्यादा समझदार और प्यारे होते हैं, बस ज़रूरत होती है उनकी अच्छी ट्रेनिंग देने की। अगर आप अपने Parrot को रोज़ थोड़ा टाइम देंगे और बोलना सिखाएंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तोता है या तोती, क्योंकि दोनों ही बोल सकते हैं। Thank you friends video देखने के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में पूछ लीजिए और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिलते रहे। इसी तरह की videos के लिए हमारे चैनल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और bell icon को दबा दीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।